हलो एवरीवन विल्कम बैक तो मैं चैनल दोस्तों फिर से आप लोग ले धमाकेदार वीडियो लेके आया हूँ आज की वीडियो दोस्तों मैं आपको सिखाने वाला हूँ जो एज रिलिटेड प्रॉलम के कुर्शन पूछे जाते एक्जाम के अंदर उसे सॉल्व करना आसान नहीं होता लेकिन दोस्तों आज मैं आपके लिए ऐसा ट्रिक लेके आया हूँ कि आज के बाद एज रिटेड प्रॉलम के कुर्शन को पूरे पेपर में ढूर के निकालोगे और सॉल्व करके आओगे तो इस वीडियो के एंड टक जरूर देखेंगा दोस्तों ये सथी आपको सिखाऊंगा ट्रिक क्योंकि ट्रेडिसनल मेथर्ड भी आपको आना बहुत जरूरी है लेकिन दोस्तों उससे पहले सबसे पहले हम रीड करते हैं कोशन में दिया क्या है कोशन में दिया है दोस्तों कि अजय और उसके पापा का एज का रेशियो जो है वो 1 इस टू 5 दिया है लेकिन दोस्तों after 7 years 7 साल के बाद ये जो रेशियो दिया है वो बदलकर 3 to 8 हो जाएगा तो आपको फाइंड करना है कि what is the present age of Ajay and his father क्या करोगे दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों traditional method में आपको suppose करना होता है तो यहाँ पर suppose कर लेते हैं दोस्तों हम यहाँ पर suppose करेंगे let the present age of Ajay क्या दिया है दोस्तों यहाँ पर 1 दिया है रेशियो में दिया है तो क्या करना होता है 1x और 5x दिया है तो 1x लिखने का अगर मतलब नहीं है तो एक काम करते हम यहाँ पर x लिख लेते हैं उसके बाद दोस्तों हम लिखेंगे कि the present is present age of his father तो यहाँ पर लिखोगे 5x यहाँ पर आप years भी लिख सकते हो ठीके यहाँ पर years ही है ओके यह हमने लिख दिया है यहाँ पर उसके बाद क्या करोगे दोस्तों आप लिखोगे यहाँ पर after 7 years तो यहाँ पर लिखोगे after 7 years 7 years दोस्तों यहाँ पर ध्यान देना है कि यह age always sum के अंदर आपको एक बात का ध्याम रखना है यहाँ पर दिया है 7 years will become, will मतलब क्या है दोस्तो future tense, future tense की बात करेंगे तो आपको क्या करना है, plus करना है और past tense की बात करेंगे तो आपको minus करना है, अब आपके दिमार्प में आएगा, यह plus और minus किसमे करना है तो आईए आपको बताता हूँ, सबसे पर दोस्तो क्या करोगे, जो आपका यहाँ पर present age suppose किया है, वहाँ पर आप x लिखोगे इस तरह से, ठीके, उसके बात दोस्तो यहाँ पर father age दिया है यहाँ पर आप लिखोगे 5x ठीके, यहाँ पर plus लिखना है आपको इन दोनों के अंदर, plus 7 और यहाँ पर दोस्तो, plus 7 और यह दोनों को क्या करना है ratio जो है, 3 is to 8 दिया है तो equal to करके 3 is to 8 में लिखोगे, मतलब 3 upon 8 इतना हो गया, उसके बाद क्या करोगे, दोस्तो, cross multiply करोगे इसको इससे multiply करोगे कैसे करेंगे, आपको यहाँ पर बताता हूँ, सबसे पहले 8 लिखोगे, और यह x plus 7 यहाँ पर लिख लोगे, x plus 7 उसके बाद दोस्तो, यहाँ पर 3 है तो यहाँ पर 3 लिख लिजिए, और यह यहाँ पर लिख लिजिए, 5x plus 7 अब दोस्तो, यह 8 जो है यह इसको multiply करेगा, तो यहाँ पर 8x यह इसको multiply करेगा तो 8, 7 जब 56 हो जाएगा 3 इसको multiply करेगा तो 3, 5 जब 15x हो जाएगा और यह 3, 7 से multiply होगा तो क्या होगा, दोस्तो, 21 हो जाएगा अब क्या करेंगे, अब दोस्तों क्या करना होता है, like term को arrange करना होता है, like term क्या है, आईए आपको बताता हूँ, यहाँ पर 8x और यहाँ पर 15x, यह दोनो like term है, और यह 56 और यह 21 यह दोनो like term है, तो दोनों को एक साथ रख लेजिए, तो दोस्तों यहाँ पर 8x है, तो यह जो अब दोस्तो 8 और 15 को minus करोगे तो क्या होगा दोस्तो आपका 7 आएगा और यह बड़ी की sign minus की है तो यहाँ पर minus आएगा और साथ में x भी आएगा इतना clear हो गया अब दोस्तो इनको minus करोगे तो दोस्तो बड़ी की sign minus का आएगा और 21 minus 56 करोगे तो 35 आएगा तो यहाँ पर मैं 35 upon 7, क्योंकि 7 जो था multiply में था, इधर आएगा तो divide हो जाएगा, तो दोस्तो 7, 5 जा क्या होगा, 35 तो x equal to क्या हो गया, 5 हो गया, अब दोस्तों यहाँ पर answer हमें मिल जाएगा, आसाने से, यहाँ पर पूछा था, present age of Ajay, तो present age of Ajay x year है, तो x की value क्या है, 5 है, तो Ajay की age क्या होगा, 5 years होगा, ठीके, और उसकी father की age क्या होगा, दोस्तों, यहाँ पर 5 x दिया है, तो 5 multiply by x की value यहाँ पर 5 है, तो 5 5s are 25 years, यह आपका answer होगा, तो दोस्तों आपने सीख गए होगा आप traditional method, लेकिन दोस्तों आपको यह सब बिल्कूल भी नहीं करना है, क्योंकि आप लोगों के लिए, आज में लेके आया हूँ, जादूई trick, जिसके मदद से आप चुटकियों में solve करोगे, तो आई आपको बताता हूँ, चलिए दोस्तों, 3 is to 8 दिया, यह आपने लिख लिए आपने, उसके बाद क्या करोगे, आप सब सब पहले अजय का निकाल लो age, तो a लिख दो यहाँ पर, उसके बाद दोस्तों, अजय का ratio क्या दिया है, यहाँ पर 1 दिया है, तो यहाँ पर आप 1 लिख लो, और time क्या दिया है, दोस्तों 7 years दिया है, तो आप यहाँ पर 7 लिख लिजिए, उसके बाद क्या करोगे दोस्तों, ध्यान दीजिए, नीचे का जो ratio दिया होता है, उन दोनों का difference निकाल लो, difference क्या होगा दोस्तों, 8 में से 3 जाय कितना बचेगा, 5 बचेगा, तो यहाँ पर मैं लिख लूँगा, 5 लिख लूँगा, उसके बाद क्या करूँगा दोस्तों, यह ratio को cross multiply करूँगा, उसका difference निकाल लूँगा, कैसे होगा, 8 1 जा, 8 लिख दिया, 3 5 जा क्या होगा, 15 होगा, और tension बिल्कुल मत लीजिए, 8 माइनस 15 या 15 माइनस 8, जो भी आएगा, माइनस प्लस कुछ भी आएगा, आपको positive ही लेना है, तो 15 माइनस 8 क्या होगा, दोस्तो 7 होगा, और भी positive में, ठीक है, negative होगा फरक पड़ता नहीं है, आपको positive ही लेना है, तो यहाँ पर दोस्तों मैं 7 लिख लूँगा, clear हो गया, अब देखें दोस्तों कमाल देखें, आपका answer आ गया, अजय का age जो है, वो 5 years है, अब दोस्तों यहाँ पर, उसके father का age था, तो यहाँ पर मैं F लिख लेता हूँ, same concept है, यहाँ पर आपने 1 लिखा था, आपने अजय की age find करने के लिए, अब दोस्तों father की age find करेंगे, तो यह 5 यहाँ पर लिखेंगे, ठीके, उसके बाद यह सब तो same ही है, time हमें 7 years का ही है, difference नीचे का निकालना है, 8 minus 3, तो यहाँ पर 5 आएगा, और 7 आपको सिखाया मैंने, cross multiply करके, difference आपको निकालना है, तो यहाँ परा 7 लिखोगे, 7, 7 cancel हो गया, 5, 5 आएगा क्या होगे दोस्तों, 25 years आ गया, अब दोस्तों आपको लगेगा, थोड़ा confusion लगेगा, किसा समझ में नहीं है, लेकिन दोस्तों, 10 sum बिल्कुल मत लीजिए, मैं आपको बहुत सारे question करवाऊँगा आज, और ये concept तो 100% clear कर दूँगा, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, और एक question, तो चलिए दोस्तों आपके लिए second sum लेके आँगा, और second sum को दोस्तों, short cut trick से solve करेगे, लेकिन दोस्तों, इससे पहले question को read कर लेते हैं, कि question में दिया क्या है, यहाँ पर दिया है दोस्तों, रोहन और मोहन के ratio जो दिया है age का, वो है 3 is to 4, और दोस्तों कहा है, कि 4 years ago, this ratio was 5 is to 7, दोस्तों आपको मैंने पहले कहा था, कि age के जो sum होते हैं, उसके अंदर past और future, यह चीज का ध्यान रखना होता है, यहाँ पर बोला है, कि 4 years ago, तो यह क्या है past tense है, तो past tense में क्या होता है, दोस्तों minus करना होता है, लेकिन दोस्तों tension की बात नहीं है, यह short cut trick, past हो, या future हो, कोई फरक परता है, सब में काम आता है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, दोस्तों, यह आपका जो दिया हुआ ratio, यहाँ पर लिख लिए, यह 3 is to 4 लिख लिया, यहाँ पर जो ratio दिया है, उसको मैंने यहाँ पर लिख लिया, ठीके, फिर क्या करूँगे दोस्तों, सबसे पहले रोहन का age निकालेंगे, तो यहाँ पर मैंने R लिख लिया, मैंने, रोहन का देखिये, यहाँ पर ratio क्या दिया है, 3 दिया है, तो यहाँ पर मैं 3 लिखूँँगा, और time कितना है दोस्तों, 4 years ago दिया है, तो यहाँ पर मैं 4 लिख लूँगा, मैं फिर क्या करूँगा दोस्तों, नीचे जो ratio दिया होता है, तो उन दोनों का मुझे difference निकालना है, तो 7 minus 5 क्या होगा, दोस्तों 2 होगा, तो multiply by 2 लिखूँगा, मैं उसके बाद नीचे क्या होता है, दोस्तों cross multiply करके, उसका difference निकालना होता है, मतलब 7 3s are 21 हो गया, 5 4s are 20 हो गया, इन दो नमबर को minus कर लीजिए, यहाँ पर 1 आ जाएगा, तो नीचे 1 लिख लीजिए, अब दोस्तों देखोगे आप, 4 3s are 12, और 12 2s कितना होगा, 24 होगा, तो रोहन का age जो होगा, 24 होगा, अब दोस्तों मोहन की age कैसे निकलेगा, आप यहाँ पर M लिखोगे, यह सब नमबर same to same ही रहने वाला है, सिर्फ यह 3 की जगा क्या होगा, दोस्तों 4 आ जाएगा, तो यहाँ पर 4 लिख लीजिए, 4 4s are 16 होगया, और 16 टूजा क्या होगा दोस्तों 32 होगा, तो मोहन का age जो होगा दोस्तों 32 years होगा, तो उमीद करता हूँ दोस्तों समझ में आ गया होगा, चलिए और 2-3 question लेते हैं, जिससे यह concept clear हो पाए, तो चलिए दोस्तों आपके लिए और एक question लिखे हैं, फिर क्या करूँगा दोस्तों, last में पढ़ऊँगा, मैं किसकी age find करना है, यहाँ पर 60 की age find करना है, तो यहाँ पर मैं S लिख लूँँगा में, और 60 की ratio क्या है दोस्तों, यहाँ पर देखिए, उपर वाले को देखना है, मतलब यह 5 को देखना है, तो यहाँ पर मैंने 5 लिख लिया, उसके बाद दोस्तों क्या करूँगा, time कितना दिया है, यहाँ पर time देखे 13 years लिख लिख लूँगा, उसके बाद क्या करना है दोस्तों, जो ratio जो नीचे दिया होता है, उसका मुझे difference निकालना होता है, तो 6 में से 5 जाए, कितना बचेगा दोस्तों 1 बचेगा, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा 1, उसके बाद क्या करना होता है, दोस्तों यहाँ पर 5 5 है कितना होगा, 25 होगा, 6 4 है कितना होगा, 24 होगा, आपको क्या करना है, इन दो नंबर को माइनस कर लेना है, तो 25 माइनस 24 करो कितना मिलेगा, दोस्तों 1 दोस्तों उमीद करता हूँ दोस्तों कि ये trick की help से आप ratio के जितने भी sum होंगे age वो easily आप solve कर पाओगे अगर दोस्तों अगर आप सीख गए हो तो एक question आपके screen पे आगया है इसे आप solve कीजिए और comment करकी मुझे answer दीजिए जिससे मुझे पता चल पाए कि जिस मकसद से ये वीडियो बनाया मैंने वो पूरा हो गया है तो दोस्तों इस वीडियो को इतना share कीजिए कि जादा जादा लोग इसे सीख पाए और वो भी shortcut trick का use कर पाए तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए सीखते रहें सिखाते रहें ऐसे ही प्यार देते रहें मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए दुआ मेयाद रखना अला हाफिस